गुरु गरंत साहिब में गुनानक देव जी की जो मूल सिक्षा है वो है नाम जपो, कीरत करो ते वंड चक्को नाम जपो मतलब हमेशा इश्वर के नाम का सिम्रन करते रहो ताकि इश्वर की कृपा आपके उपर हमेशा बनी रहे कीरत करो मतलब कड़ी मेहनत से काम करो और कड़ी मेहनत से काम करने पर कमाया पैसा ही आपके परिवार के लिए फलदाई होगा और वंड चक्को मतलब मिल बाट कर खाओ दोस्तो सिक्धर्म के लोग गुरु के दिये गए इन नियमों का तनमंधन से पालन करते हैं दोस्तों कैनेडा, अमेरिका, इंगलेंड, न्यूजिलेंड और आस्ट्रिलिया की गौवर्मेंट ने सिख समुदाये को उनके द्वारा किये गए कारियों के लिए हमेशा संबानित किया है। दोस्तों सिख हमेशा संकट आने से पहले तयार रहते हैं और सिख दर्म में एक कहा जाता है एकता, समानता और सेवा का भाव रखो और सिख दर्म हमेशा एक बात समझाता है कि जुल्म करना पाप है वैसे ही जुल्म सहना उससे भी बड़ा पाप है। सिख धर्म में हर पुरुष सिंग होता है और हर महिला कौर होती है और आपने देश की आजादी में सिख धर्म के लोगों के द्वारा दी गई शहादत के बारे में पहुत पड़ा होगा। इंडियन एक्स्प्रेस में पबलिश हुआ था उसमें बहुत बड़ा खुलासा किया। लंबे संगर्ष और बहुत सारी कुर्बानियों के बाद भारत देश आजाद हो गया था। और आजाद होने के बाद वो अपनी आर्थिक प्रगति की और बड़ी रा था कि 1962 में चीन न से एक अनुरोध किया कि आप दिल खोल कर नगद वसोना दान करें ताकि हम आर्थिक रूप में मजबूत हो और देश को प्रगति की और ले जाएं और चाइना से युद में हमें सहयता मिले। देश पराए संकर्ट के इस नाजुक समय में प्रतियेक राज्य के देशवासी ने खुल कर नगद वसोने के रूप में भारत का सहयोग किया और उस समय सिक समुदाय और पंजाब के लोगों द्वारा दिये गए योगदान को देखकर पूरा भारत दंग रह गया। NDF यानि National Defense Fund के अंकड़ों के अनुसार 28 नवंबर 1962 को पूरे भारत वर्ष से जो कलेक्शन आया वो 8 करोड रुपय का था और उस 8 करोड की राशी में 46% का जो रिवेन्यू रिसीव हुआ वो केवल पंजाब और 6 समुदाय से हुआ। मतलब 8 करोड में से 3.68 करोड रुपीज किवल पंजाब और 6 समुदाय ने दिये। पूरे देश से जो गोल्ड योगदान के रुप में प्राप्त हुआ था वो 257 किलो 32 ग्राम था जिन में से अकेले पंजाब ने 252 किलो सोना गेहने और वो गोल्ड मैडल जो महाराजा रं पंजाब के सिक्षा विभाग ने स्कूल और कॉलेज के विद्यारतियों को जिन में 2 लाख लड़कियां भी शामिल थी फौज की ट्रेनिंग दी ताकि जरुवत पढ़ने पर वो जंग के मैंदान में जा सके और दुश्मनों को धूल चटा सके इसे कहते हैं असली देश प पंसकार के लिए इंतजार कर रही हैं और आज भी सिक्षमुदाय हर तरह से सेवा करने में ततपर है चाहें वो जरुत मंदों को दवाईयां उपलब्द कराने से लेकर हो या ऑक्सिजन की सप्लाई हॉस्पीटल से लेकर मरीजों तक पहुंचाने से लेकर हो मरीजों के पर गुर्विन सिंग जी के बंदे अपनी जान की परवा किये बिना सदियों से मानत्ता की सेवा करते हैं और करते रहेंगे गुरु नानक देव जी की मूल सिक्षा का अनुसरन सिक्षमुदाय का हर व्यक्ति कर रहा है मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देश के हर नागरिक के साथ शेयर करें ताकि वो भी सिक्षमुदाय की तरह कंदे से कंदा मिलाकर हर समस्या में देश के साथ खड़ा हो और एक मानता की सची मिसाल दें सचना हो वई जे सोची लखवार चुपए चुपना हो वई जे लाए रहा लिवतार पुखिया पुखना उत्री जे बन्ना पुरिया पारन सहस्यान पालक हो है ता एक न चले नार किव सची आरा हो ये किव कोड़े तुटे पालो वकमर जाई जलना नारक लिख्याना वाई ग्रुजी दा खाल सा वाई ग्रुजी दी फते